Friends, क्या आप भी iPhone का iOS 17 यूज़ करके बोर हो चुके हैं? तो बिल्कुल परेशान मत होइए, आ गया है iPhone का iOS 18 का न्यू अपडेट, जिसमें काफ़ी सारे आपको फीचर्स मिलते हैं, फुल कंट्रोल मिलता है। करेंगे इस वीडियो में बात कि क्या-क्या चीज़ें मिलने वाली हैं। हमारे पास है iPhone 14, जिसके अंदर हम करेंगे ये अपडेट और देखेंगे क्या-क्या फीचर्स आए हैं जो हमारा iOS 18 है उसके अंदर। तो फटाफट कर लीजिए वीडियो को लाइक और चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। चलते हैं हम वीडियो की ओर।
हेलो फ्रेंड, जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे पास आ चुका है iOS 18 का अपडेट। जितने भी आईफोन्स हैं उन सभी में आ चुका है iOS 18 का अपडेट। हमारे पास जो है iPhone 14 है, करेंगे इसके अंदर अपडेट। तो जैसा कि आप देख सकते हैं सेटिंग के ऑप्शन में आ जाते हैं, जनरल सेटिंग के ऑप्शन में आ जाना है। जनरल सेटिंग में आने के टाइम पे हमें क्या हमारा इंटरनेट भी एक्टिवेट कर लेना है। इसके बाद देख सकते हैं सॉफ्टवेयर अपडेट का जो सेक्शन है वो आपको दिखाई दे रहा होगा, तो हमने उस पर क्लिक कर दिया। थोड़ा सा प्रोसेस होगा, हमारा इंटरनेट जो है वो एक्टिवेट हो गया है। और देख सकते हैं इसके अंदर आपको iOS 17.17 का भी अपडेट है, उसके नीचे आपको दिखाई दे जाएगा iOS 18 का अपडेट, जो आपका 3.89 GB का अपडेट है, जिसे हमने जो है फटाफट कर लिया है डाउनलोड और इसका अपडेट भी करेंगे। और साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगा भी कि इसके अंदर क्या-क्या फीचर्स है। सबसे पहले इसके अंदर आपको टर्म्स एंड कंडीशंस एग्री करनी पड़ेगी और कुछ आपको चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा अपने फ़ोन को अपडेट करते टाइम। जब भी, भी आप अपने फ़ोन को अपडेट करें तो ये ध्यान रखें कि आप अपने फ़ोन को चार्ज करते वक्त ना अपडेट करें, क्योंकि जो iPhone है उसमें कभी-कभार काफ़ी सारे इशूज़ आ जाते हैं, जैसे पूरी पूरी स्क्रीन ग्रीन हो जाना, डिस्प्ले इशूज़ और साथ ही साथ ऐसे ही काफ़ी सारे इसके डिस्प्लेज वगैरह में काफ़ी इशूज़ क्रिएट हो जाते हैं। तो इसलिए ध्यान रखें जब भी, भी आप iPhone को अपडेट कर रहे हैं बहुत ही सावधानी से जो है अपडेट करें और जितनी भी टर्म्स एंड कंडीशन है उसे अच्छे से पढ़ें। जो टर्म्स एंड कंडीशन है इसके ऊपर यही सारी चीज़ें बताई गई हैं। आप अपने फ़ोन को अपडेट करते जाइए, अपना जो डेटा है उसका बैकअप वगैरह ले लें, क्योंकि आपका जो डेटा है उसके जो है डिलीट होने के चांसेस भी काफ़ी सारे रहते हैं। तो अपने डेटा का भी बैकअप ले लीजिए और अपने जो फ़ोन है उसको कम से कम 60% से ऊपर चार्ज कर लीजिए अपडेट करते टाइम। डे में अपडेट कीजिए, रात में सोते टाइम अपडेट मत कीजिए। जब भी आप सो जाएंगे उसके बाद क्या प्रोसेस होगी आपको पता ही नहीं चलेगा। तो दिन में अपनी नज़रों के सामने अपडेट कीजिए इसको, ताकि काई कोई भी इश्यूज आए तो आपको समझ में आ सके। बाकी इसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें हैं अपडेट के अंदर। इसके अंदर कैमरा अपडेट होगा, लॉक स्क्रीन, होम स्क्रीन, पूरा का पूरा जो सिस्टम है वही अपडेट हो रहा है iPhone का। और साथ ही साथ इसके अंदर काफ़ी सारे और ऐप ऑप्शंस वगैरह, कंट्रोल सेंटर्स में काफ़ी सारे सेक्शंस जो है वो ऐड होंगे। नोटिफिकेशन आपको फुल कंट्रोल नोटिफिकेशन वाले सेक्शन में मिल जाएगा, अपने फ़ोन का नोटिफिकेशन फुल्ली कंट्रोल कर सकते हैं। तो चलिए फटाफट जो है हमारा जो डेटा है उसे हम सेव कर लेते हैं। डेटा को पूरी तरह से सिक्योर कर लीजिएगा, उसके बाद जो है अपडेट की तरफ आगे बढ़िएगा। बाकी आप देख सकते हैं ये काफ़ी बढ़िया है, सेटिंग्स के अंदर जो है काफ़ी सारी चीज़ें जो है वो चेंज हो जाएंगी। और अभी जो है हम जनरल्स की सेटिंग के सेक्शन में आ चुके हैं और हमारा जो फ़ोन है उसका स्टोरेज आप देख सकते हैं। अभी जो हमारे फ़ोन में है करीब करीब ज़्यादा स्टोरेज नहीं बचा है, एक सौ बारह जी बी है, जिसमें हमारा अपडेट तीन जी बी का अपडेट आ जाएगा। तो स्टोरेज जो है तीन जी बी ये अलग ऐड हो जाएगा। तो करीब करीब आपके फ़ोन को करीब जब भी आप अपडेट करें उसका डबल जो है स्टोरेज होना, जैसे हमारा चार जी बी का तो चार चार आठ जी बी का स्टोरेज होना चाहिए।
ठीक है, तो इस तरीके से जो है आपको स्टोरेज भी एडजस्ट कर लेना है और साथ ही साथ जो डेटा का है उसका बैकअप भी कर लेना है, जैसे मैंने अभी बैकअप किया है। इसके बाद क्या करना है, जैसे ही सारी सेटिंग हो जाए आपको क्या करना है, जनरल के सेक्शन में आ जाना है, सिस्टम अपडेट पे क्लिक कर देना है। अब जैसे ही अपडेट डाउनलोड हो जाए उसके बाद देख सकते हैं रीसेट वाला सेक्शन जो है वो ऑटोमेटिक एक्टिव हो जाएगा और हमारा जो iPhone है वो देख सकते हैं ऑफ हो गया है। थोड़ी देर उसमें लगेगी प्रोसेसिंग में टाइम, थोड़ा सा प्रोसेस होगा तो आपको करना है वेट। जब भी प्रोसेस हो आपको जो है कुछ भी बटन्स वगैरह प्रेस करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर आप बटन्स वगैरह प्रेस करेंगे तो उससे क्या हो सकता है, कुछ प्रॉब्लम आ सकती है। तो आपको फ़ोन को ऐसे ही रख देना है जब तक ये प्रोसेस हो रही है, आपको वेट करना है। जैसे ही प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा आपका फ़ोन एक्टिवेट हो जाएगा और उसके बाद जो है आपको आपका फ़ोन को एक्टिवेट करना है। अभी देख सकते हैं प्रोसेस हो रहा है, हम भी कर लेते हैं थोड़ा सा वेट। बाकी देख सकते हैं हमारा जो iPhone है उसका जो लोगो है आपको दिखाई दे ही रहा होगा। आपको थोड़ा सा और वेट करना है, प्रोसेसिंग और हो रही है, इसमें थोड़ा सा टाइम भी लग सकता है, तो आपको कुछ भी नहीं करना है। कभी कभार पाँच मिनट भी लगते हैं, कभी कभार दस मिनट भी लगते हैं, कभी थोड़ा ज़्यादा टाइम भी लग जाता है। तो आपको कुछ भी नहीं करना है, फ़ोन को उतनी देर के लिए आप रख दीजिए, चाहे तो नाइट के टाइम पे करिए, पर सोइएगा मत, सामने रह कर करिएगा अपडेट को, ताकि कुछ भी प्रॉब्लम्स हो तो आप देख सकें। और आप जो चीज़ें मैंने बताई हैं उसका ध्यान रखिएगा, क्योंकि आईफोन्स में काफ़ी सारे ग्लिच आने के चांसेस रहते हैं। Friends देख सकते हैं लगभग जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो चुकी है। नमस्ते हेलो लिखा हुआ आ चुका है। आपको क्या करना है, अब इसको स्वाइप करना है और आपका जो पासवर्ड है वो आपको एंटर करना है। देख सकते हैं लाइट जो है वो ब्लिंक हो रही है ऊपर, आपको देख सकते हैं जो डायनेमिक आइलैंड वाला सेक्शन था वहाँ पर आपको जो लाइट है वो ब्लिंक होती हुई दिखाई दे रही होगी। देख सकते हैं हमारा जो फ़ोन है इसे हमको एक्टिवेट करना है और जैसे ही स्लाइड करेंगे उसके बाद जो ये हमसे पासवर्ड वगैरह मांगेगा, ठीक है ना, डायरेक्ट एक्टिवेट करते से ही फेस आईडी को जो ये एक्सेप्ट नहीं करेगा, ये आपसे जो है पासवर्ड वगैरह मांगेगा। देख सकते हैं ये हमारा iPhone 14 है जिसके अंदर अभी अभी हमने iOS 18 का अपडेट किया है कंप्लीट। और अभी देख सकते हैं जैसे ही हम इसे स्वाइप करेंगे पासवर्ड मांगेगा, आपको जो फेस आईडी से नहीं होगा, आपको फर्स्ट टाइम पासवर्ड एंटर करना ही पड़ेगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमने पासवर्ड एंटर कर दिया, सॉफ्टवेयर जो है अपडेट है वो कंप्लीट हो चुका है iOS 18 का। आपको आपका इंटरनेट वगैरह सिलेक्ट करना है तो आपने देख सकते हैं हमारा जो एक ही सिम है तो हमने सिलेक्ट करके रखा है। आप वाईफाई से भी कनेक्ट कर सकते हैं, अपने इंटरनेट से भी। इसके बाद जो ऑप्शन है वो आईफोन एनालिटिक्स है। इसके अंदर आप अपना एनल जो शेयर वगैरह करना चाहते हैं एनालिसिस, तो उसे आप शेयर कर सकते हैं। बाकी हमें नोट पे क्लिक कर दिया, बाकी welcome to iPhone वाला सेक्शन एक्टिवेट हो गया है। आपका जो iPhone है वो पूरी तरीके से अपग्रेड हो चुका है iOS 18 में और देख सकते हैं काफ़ी सारी चीज़ें इसके अंदर चेंज हुई हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं इसके अंदर आप लॉक स्क्रीन के अंदर कुछ भी कस्टमाइज़ कर सकते हैं, जो जैसा चाहे वैसा एडिट कर सकते हैं और काफ़ी सारे फंक्शंस चेंज हुए हैं। देख सकते हैं नोटिफिकेशन बार पे भी आप सारी चीज़ें कस्टमाइज़ कर सकते हैं। काफ़ी सारी चीज़ें चेंज हुई हैं, देख सकते हैं। मैंने देख सकते हैं ऊपर से स्लाइड किया, नीचे स्लाइड करके आप जितना चाहें चीज़ें इसमें ऐड कर सकते हैं। ये काफ़ी सारे सेक्शंस इसमें ऐड हुए हैं। ये पूरा कस्टमाइज़ वाला सेक्शन जो है ओपन हो चुका है। बाकी और क्या-क्या चेंजेस आए हैं इसके अंदर, कैमरे के अंदर कैमरा जो है उसके अंदर iOS वगैरह थोड़ा सा इंप्रूव किया गया है, आपका जो कैमरा थोड़ा सा इंप्रूव है। और साथ ही साथ जो वीडियो का सेक्शन है उसके अंदर आपको एक पोज बटन भी मिल जाता है। पहले वीडियोस के सेक्शन में पोज बटन नहीं था वीडियो रिकॉर्डिंग में, अब जो है वीडियो रिकॉर्डिंग में पोज बटन का सेक्शन आ जाता है। बाकी सारे सेक्शन जो है वो सेम ही है।
और कुछ कैमरे में चेंज नहीं हुआ है। बाकी हम बात करें सेटिंग के सेक्शन में आ गए, सेटिंग के सेक्शन में भी सारी चीज़ें ऐसी ही हैं। बाकी इसके अंदर ड्यू न्यू डार्क मोड का जो इफेक्ट है वो आपका जो है आया है। फिर टेल टिल आइकन्स आए हैं और आप देख सकते हैं हम सेटिंग के अंदर भी आ गया। जो सॉफ्टवेयर अपडेट अभी हमने किया जो है हमारा 18 जो है iOS 18 जो है वो अपडेट हो चुका है पूरी तरीके से। तो जैसा कि आप देख सकते हैं इसके अंदर जो लॉक स्क्रीन वाला सेक्शन है उसको भी आप पूरी तरीके से कस्टमाइज कर सकते हैं। फ्लैश लाइट की जगह कुछ और आइकन लगा सकते हैं, कैमरे की जगह कुछ और लगा सकते हैं अपनी सुविधा के अनुसार। बाकी इसके बाद देख सकते हैं आप जो इसके ऐप वगैरह इसका भी साइड्स भी एडजस्ट कर सकते हैं। और बाकी जो नोटिफिकेशन वाला सेक्शन मैंने बताया था इसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें आप जो है ऐड कर सकते हैं। कुछ चीज़ें आप हटाना चाहें तो आप खुद हटा भी सकते हैं, ये भी आपके ऊपर है। जैसा कि अभी आप देख सकते हैं ये सारे फंक्शंस तो थे, अब मैं स्लाइड कर देता हूँ। स्लाइड करके मैंने सारे फंक्शंस आपको दिखा दिया। सॉन्ग वगैरह कुछ प्ले कर रहा तो वो यहाँ पे आ जाएगा। बाकी कुछ और चीज़ें इधर पे देख सकते हैं, एरोप्लेन मोड आपको और वीपीएन वगैरह काफ़ी सारी चीज़ें जो है इसमें पहले से सेटेड है। और ऊपर आपको एक आइकन दे रहा है उस पर क्लिक करेंगे, जैसे एडिट टाइप का होता है तो आप इसका साइज़ वगैरह छोटा बड़ा कर सकते हैं, ठीक है। इसको कहीं पर भी एडजस्ट करना चाहे तो कर सकते हैं। जैसे कि अभी आप देख सकते हैं मुझे किसी चीज़ को हटाना मैं हटा सकता हूँ। जैसे मुझे ये वाला सेक्शन ब्राइटनेस कम ज़्यादा करने वाला, वॉल्यूम कम ज़्यादा करने वाला मुझे एडजस्ट करना है, यहाँ पे कहीं पर भी रखना है, मैं पूरी तरीके से इसे कस्टमाइज़ कर सकता हूँ। ये काफ़ी अच्छा अपडेट है हमारे iOS 18 में, जो काफ़ी सारी चीज़ें आपको पूरे कंट्रोल दे देता है। आप अपने नोटिफिकेशन सेक्शन से जो चाहे चीज़ें हटा दें, साइज़ छोटा बड़ा कर दें, जैसा चाहे वैसा एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा लगा ये वाला फीचर्स भी। आपको कैसा लगा हमें ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। बाकी ऐसे ही काफ़ी सारे और फीचर्स आए हैं, जैसा कि मैं आपको बता दूं वीडियो रिकॉर्डिंग में आपको मिल जाता है, ऑडियो प्लेबैक का सेक्शन मिल जाता है, ठीक है ना। और इसके बाद आपको इसके अंदर लॉक स्क्रीन के अंदर भी काफ़ी सारी चीज़ें मैंने आपको बताई दी थी, ठीक है। और होम स्क्रीन जो आपकी मेन होम स्क्रीन है, कुछ शॉर्टकट्स वगैरह आपको काफ़ी सारे मिल जाते हैं। आप जो आइकन का साइज़ वगैरह भी एडजस्ट कर सकते हैं और ये शॉर्टकट्स आप देख सकते हैं, काफ़ी सारे शॉर्टकट्स वगैरह भी आपको मिल जाते हैं। और कुछ इस तरीके से आपको जो अपडेट मिलता है, काफ़ी बढ़िया अपडेट है।
तो Friends कैसी लगी आपको वीडियो हमें ज़रूर बताइएगा, और कैसा लगा आपको iOS 18 का अपडेट। आपके पास कौन सा iPhone का फ़ोन है हमें ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में, कौन सा फ़ोन आप यूज़ कर रहे हैं और कैसी लगी वीडियोस, आपको कौन सा फीचर्स अच्छे लगे। मुझे काफ़ी सारे फीचर्स अच्छे लगे जो इसके अंदर आपको सबसे मेन जो वीडियो रिकॉर्डिंग के अंदर पोस्ट बटन दे दिया है वो मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। वीडियो वगैरह शूट करने में बार बार पोस्ट करने में दिक्कत आती थी, अब वो दिक्कत खत्म हो चुकी है। अगर इसकी फीचर्स के बारे में आपको और जानना है तो हमें बताइएगा, हम दूसरी कुछ वीडियोज़ में आपको बता देंगे, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो गई है। बाकी मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक वीडियो को करते हैं यहीं पे खत्म। अगर आप भी iPhone यूजर्स हैं तो फटाफट जो वीडियो है उसको लाइक कर दीजिए और जो सब्सक्राइब बटन है उसको दबा दीजिए, वीडियो को कर दीजिए शेयर। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय।